प्रास में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं किसी इसको periodic table के एक बहुत ही interesting topic को जिसमें कि हम लोग element के nomenclature को सीखेंगे element का nomenclature हम लोग क्यों करते हैं क्योंकि माल लोग कि अगर आप लोगों को जितने भी element अभी तक मिले हुए हैं जिनका नाम आप लोगों को IUPAC की थ्रू confirm कर दिया गया है उसके लिए तो कोई बात नहीं लेकिन माल लोग कि आज ही कोई आपको new element discovered हो जाए तो उसका atomic number क्या होगा हम लोगों को तो 118 तक का element के बारे में पता है और उसके बारे में कुछ information पता है और अभी तक में recent year में बहुत सारे element का नाम भी हम लोगों को दे दिया गया है मतलब कि उसके name क्या होंगे उसे भी announce कर दिया गया है लेकिन माल लोग की कोई element है जिसका atomic number क्या है जिसका atomic number है हम लोगों को for example कुछ भी हो सकता है 100 से उपर का कोई value हो सकता है तो माल लोग की 122 atomic number का कोई element discovered हो तो इसको सबसे पहले हम लोग क्या call करेंगे इसका क्या नाम रखा जाएगा या इसके बारे में हम लोग study करेंगे और इसके बारे में हम लोग उनको आपस में बात करनी है तो हम लोग क्या करेंगे इसके लिए हम लोगों को IUPAC ने IUPAC यह क्या है International Union of Pure and Applied Chemistry यह जो और्गनाइजिशन है chemistry में जितने भी कोई भी मतलब कि chemistry का कोई भी अगर announcement हो या कोई भी इसकी authority किसी को देनी हो या कोई भी चीज worldwide जब हम लोग apply करते हैं तो approval हम लोगों को यहीं से मिलता है ठीक है तो इसी organization ने एक rule decide किया है कि आपको newly discovered element ठीक है newly discovered element को अगर हम लोगों को इसका nomenclature करना है तो कैसे इसको हम लोग बच्चे क्या बता रहे थे आपको बोल रहे थे कि जैसे कि हम लोगों को IUPAC nomenclature में क्या करेंगे कि इस कोई भी newly discovered element को उसके atomic number के basis में हम लोग क्या करेंगे उसके nomenclature करने की कोसिस करेंगे और इसके लिए हमें क्या दिया गया है इसके लिए हमें alpha weight में जैसे कि इसके जो मतलो कि हम लोगों को इसके numbering होंगे जैसे कि first digit में कौन सा letter present है second digit में कौन मतलो कि second place पे कौन सा digit present है third place पे कौन सा digit place present है ये क्या हो गया place one ये plus two ये क्या हो गया हमारा place third place ठीक ना तो इसी के basis पे हम लोग क्या करेंगे इसके name को represent करेंगे हम लोग क्या करते हैं digit को represent करने के लिए हमारे पास क्या तरीका दिया गया है हम लोग उनको zero one two three four five six seven eight and nine digit को हम लोग repeat करके कोई भी number बना सकते है तो इसके लिए हम लोग को क्या कहा गया है इसके लिए हम लोगों को अगर कोई कहीं पे भी zero appear होगा तो इसके नाम को हम लोग क्या रखेंगे इसके नाम को हम लोग निल रखेंगे ठीक है और इसका symbol क्या होगा इसके name क्या हो जाएंगे यह इसके name हो गए यह हो गया हमारा desert ठीक ना और इधर क्या हो जाएगा हमारा symbol तो zero के लिए हम लोग निल यूज करेंगे और इसका symbol क्या होगा अगर N present है तो first place पे नहीं present होगा यह, कहीं पे present होगा तो N इसके लिए use करेंगे symbol, फिर उसके बाद अगर later one है, तो इसके लिए हम लोग क्या use करते हैं Unuse करते है Un, ठीक ना, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, use से represent करेंगे, फिर अगर two कहीं पे हैं तो इसके लिए हम लोग by use करते हैं इसके लिए हम लोग b symbol use करेंगे फिर उसके बाद three कहीं पे appear हो रहा है तो इसके लिए हम लोग try use करते हैं और इसके लिए symbol क्या होगा t symbol होगा इसके लिए symbol क्या होगा t फिर अगर कहीं पे four use हो रहा है तो इसके लिए क्या होता है? Quad Q-U-A-D Quad और इसके लिए हम लोग Q यूज़ करते हैं अगर कहीं पर 5 यूज़ हो रहा है तो इसके लिए सिंबल क्या होगा? Pent होगा यूज़ ठीक न? P, small p यूज़ करेंगे 6 के लिए क्या होगा? यूज़ होता है आपने जिस समय Nomenclature of Organic Compound स्टार्ट क्या होगा? उस समय इसके लिए हैप्ट होता था लेकिन अभी ये क्या है? सैप्ट होगा क्योंकि इसमें हम लोगों को किसी भी अलफावेट के लेटर किसी भी नेम में जो अलफावेट है वो इक्वल नहीं किस कभी भी मैच नहीं होना चाहिए नहीं तो सिम्बल हमें क्या हो जाएगा? 6 के लिए हैक्स के लिए सिम्बल H हो जाएगा और 7 के लिए सिम्बल हमारा H हो जाएगा तो उसी को चेंज करने के लिए यहां पे क्या होगा, सेप्ट, ठीक है, ऐसे स्मॉल होगा, फिर उसके बाद, 8 के लिए क्या होगा, 8 के लिए हम लोगों को, आक्ट होगा, तो यहां पे हम लोग क्या लगाएंगे, और 9 के लिए क्या होगा, इन होगा, ठीक न, तो यहां पे क्या हो जाएगा, इस सिंबल हो जाएगा, तो आप लोग द्यान से देखो, कि यहां पे कोई भी ऐसा अल्फावेट नहीं है, जो कि दो बार रिपीट हुआ हो, हर किसी के लिए एक यूनिक, हम लोग अल्फावेट यूज किये हुए है, ठीक न, तो अब अगर मालो कि हमारी एकजांपल में, को हम लोगों को रूल कहता है, कि वन के लिए आप अल्फावेट यूज करो, जो भी हमारा इसका नेम दिया गया है, वन के लिए क्या नेम दिया गया है, वन के लिए हम लोगों को नेम दिया गया है, वन के लिए हम लोगों को नेम दिया गया है, तो इसके नेम को यूज किज capital रखेंगे बाकि सारे लेटर को हम लोग small में रखते जाएंगे तो un के बाद फिर से un आएगा तो un un फिर उसके बाद third लेटर क्या है nine है तो third third is it जो हमारा nine है उसके लिए क्या use करेंगे in use करेंगे की double and in use करेंगे और लास्ट में क्या करना है किसी भी नम्मर के लास्ट में हमें क्या करना है add करना है आई यू एम यह सभी लेटर के third is it में एड होगा यह कहां पर एड होगा यह एड होगा third is it के last में यह third is it के last में यह एड होगा ठीक ना और अगर third is it में पहले से ही कहीं पर I present हो जैसे कि आपको करना है I present औरक बाई में भी प्रेजंट है ठीक ना तो इस दोनों condition में क्या होगा कि एक i को हम लोग silent कर लेंगे तो अभी तो i last way नहीं प्रजेंट है तो हम लोग simple क्या करेंगे इसमें ium add करेंगे तो इसका name क्या हो जाएगा अगर कोई भी element discovered हो रहा है 119 बाला तो इसके name हो जाएगे un un inium ठीक ना और इसका हम लोगों को symbol क्या हो जाएगा इसका ये name हो गया iupac name हो गया और इसका जो symbol होगा इसका symbol क्या होगा इसका symbol use करेंगे हम लोग जब इसके symbol को use करेंगे तो first letter अंका फिर दूसरे वाले digit का first letter और तीसरे वाले digit का first letter तो इसका symbol हो जाएगा U, फिर से U और उसके बाद E, ठीक न, तो इस तरह से हम लोगों को क्या पता चला, कि अगर कोई newly discovered element है, जिसका atomic number 100 से above का है, तो उसका हम लोग क्या कर सकते हैं, nomenclature कर सकते हैं, उसके हम लोग symbol को represent कर सकते हैं, फिर से एक example लेते हैं, जिसमें last का letter, I से end होना चाहिए, तो हम लोग देखेंगे कि उसका name कैसे करते हैं, तो ठीक है, तो एक letter हम लोग माल लो कि, for example, ये हमारे example 1 में है, ठीक न, ये example हमारा क्या था, 1 था, example 2 में माल लो कि, आप लोग को एक element discovered हो रहा है, 100, फिर इसके बाद 23 discovered हो रहा है, ठीक न, तो फिर से इसके nomenclature को देखते हैं, हम लोग कैसे इसका nomenclature करेंगे, 1 के लिए हम लोग क्या use करेंगे, unuse करेंगे, un, फिर 2 के लिए क्या use करेंगे, 2 के लिए हम लोग buy use करेंगे, और 3 के लिए क्या use करेंगे, try use करेंगे और last में क्या आय करेंगे हम लोग last में I you am add करेंगे, तो इसका नाम क्या होना चाहिए, अब देखो कि इसमें क्या हो रहा है, हम लोग उंको 2 a's last में present हो रहा है एक i से हमारा ये ind हो रहा है, ये वाले i से हमारा ind हो रहा है और यहाँ फिर से i use हो रहा है, तो हम लोग इसको ऐसे नहीं लिखेंगे, हम लोग इसको un by try em ऐसे नहीं लिखेंगे, यहां दो i हम लोग नहीं रखेंगे, तो इसके बदले हम लोग क्या रखेंगे, एक i को silent कर लेंगे, इसके i को try वाले i को silent कर देंगे, तो इसका नाम क्या हो रहेंगे हमारे पास un by un by try try के बाद i um try का i हम लोग silent कर रहे हैं और i um last वाला add कर रहे हैं तो इसका नाम क्या हो जाएगा un by try and और इसका symbol क्या हो जाएगा इसका symbol हो जाएगा आपको u b t हो जाएगा इसका symbol तो इस तरह से आप किसी भी element के लिए जिसका आपको newly discovered element है जिसका atomic number आप लोगों को क्या है जिसका atomic number hundred से उपर है उसके आप nomenclature को कर सकते हो तो हम लोग देखते हैं एक दो number को और देखेंगे 130 का अगर हम लोगों को nomenclature करना हो तो क्या हो जाएगा अन try nil untry nil फिर last में क्या हो जाएगा इम untry nil यह value इसका symbol क्या हो जाएगा इसका symbol हो जाएगा इसका symbol में पता है कि first letter alphabet होगा इसके पीछे आने वाले जितने भी लेटर होंगे वह क्या हो तो इसे थे determining behavior उसका uy दिसक्रेजास जो आपको newly discovered हो रहा है उसके टोमक उसके आप लोग क्या कर सकते हो और उसकाhh इसंबल भी आप रेप्रेजेंट कर सकते हो, तो next आजक इस topic को हम लोग एक ही simple सा topic था, इसको हम लोग यहीं paint करेंगे, next दूसरा हम लोग lecture बनाएंगे, तो उसमें हम लोग किसीज को करेंगे, उसमें हम लोग देखेंगे कि periodic table में किसी भी element का position, in period और in group, क्या position होगा, with the help of atomic नमबर ठीक है बचे आज की क्लास को हम लोग यहीं पे इस वीडियो को हम लोग यहीं कर रहे हैं